तो दोस्तों, अप्रैल सेवेंथ और अप्रैल एट्थ को हम लोगों को Pink Supermoon देखने को मिला। सवाल यह आता है कि ये Pink Supermoon होता क्या है। आज समझेंगे इस Pink Supermoon के बारे में। Hey everyone, welcome to Unacademy and I hope you are doing absolutely awesome. उम्मीद करता हूं कि आप सब बहुत अच्छे होंगे और मैं हूं आपका दोस्त, आपका एजुकेटर Aman Sharma. दोस्तों, नासा के अनुसार जो सुपर मून होता है वो तब दिखाई देता है जब हमें एक फुल मून देखने को मिलता है, और खास बात होती है कि वो फुल मून हमारी अर्थ के सबसे नज़दीक होता है, सबसे क्लोज होता है। गाइस, मून जो है हमारा, जो चंद्रमा है, वो हमारी अर्थ के चारों तरफ घूमता है एक एलिप्टिकल ऑर्बिट में, जो कि एक ओवल शेप की ऑर्बिट होती है। अब यहां पर जब एक ओवल शेप की ऑर्बिट होगी तो हमें दो पॉइंट देखने को मिलेंगे, दो अलग-अलग पॉइंट देखने को मिलेंगे। एक पॉइंट होगा जब मून हमारी अर्थ से सबसे ज़्यादा दूर होगा और दूसरा पॉइंट होगा जब मून हमारी अर्थ के सबसे ज़्यादा नज़दीक होगा। तो जो क्लोजेस्ट डिस्टेंस हम लोगों को देखने को मिला मून का अर्थ के, और उस समय फुल मून था, तो मून हमें अपने नेचुरल साइज से और भी बड़ा नजर आया। दोस्तों, जो सबसे दूर का पॉइंट होता है ना इस एक्लिप्स का, उसे बोलते हैं एपोगी, जो अराउंड 4,05,500 किलोमीटर की दूरी पे होता है अर्थ से। और जब मून अपने सबसे नज़दीकी डिस्टेंस पे होता है उसको बोलते हैं पेरिगी, जो कि 3,63,300 किलोमीटर की दूरी पे होता है। जब एक फुल मून हमें देखने को मिलता है वो कब होता है? जब मून अपनी पेरिगी वाली पोजीशन पे होता है। तो मून नज़दीक है तो ऑब्वियसली ज़्यादा ब्राइट होगा, हमें रेगुलर फुल मून से ज़्यादा बड़ा नज़र आएगा। इसीलिए दोस्तों इस चीज़ को सुपर मून का नाम दिया जाता है। आप देख सकते हो, ये है क्लोजेस्ट डिस्टेंस, ये है फारदेस्ट डिस्टेंस। दोस्तों, जब एपोगी होता है, जब मून सबसे दूर होता है अपनी एलिप्टिकल ऑर्बिट में, उसको कहते हैं माइक्रो मून। और जब मून सबसे पास होता है उसको बोलते हैं पेरिगी। और हम लोगों को उस समय पर अगर फुल मून दिखाई देता है उसे हम लोग बोलते हैं सुपर मून, क्योंकि उस समय मून अपने नेचुरल यहाँ पर अपीयरेंस से 14% ज़्यादा बड़ा नजर आता है और 13%, 30% ज़्यादा ब्राइटर, ज़्यादा चमकदार नजर आता है। तो गाइस, ये Pink Supermoon क्या है? बहुत सालों से हमें अलग-अलग सुपर मून देखने को मिले हैं। जो Pink Supermoon होता है वो इन सब में सबसे बड़ा और सबसे ब्राइटेस्ट होता है। अब ऐसा क्यों कहा जाता है? ऐसा इसलिए कहा जाता है because we are closest to the moon.
और ये फुल मून होता है। जो पहला सुपर मून था इस साल का वो हमें नाइन्थ ऑफ मार्च को नजर आया और जो आखिरी था वो सेवेंथ ऑफ मे को नजर आया। एक और रीजन सुपर मून के बारे में कि वो बहुत ज़्यादा बड़े और ब्राइटर भी होते हैं। ओके, नॉर्मल फुल मून से भी यहाँ पर ब्राइटर नजर आता है। अब इसका नाम कैसे आया है? Now it is said that it is sad to say that unlike blood moon that have a tinge of red to it colour, pink moon का कोई भी रिलेशन नहीं है, कोई भी पिंक का हमें हिंट भी नजर नहीं आता। पर यहाँ पर इसका जो नाम है वो आया है पिंक वाइल्ड फ्लावर्स से या वाइल्ड ग्राउंड फ्लॉक्स से, जो कि ब्लूम करता है स्प्रिंग के समय पर। स्प्रिंग के समय पर ब्लूम करता है। ये एक पिंक कलर का फ्लावर है। And according to the date and time बाकी और जो फुल मून है उनको भी इसी तरीके के नाम दिए गए, egg moon, hare moon, fish moon, sprouting moon, या it is also known as the Paschal moon because ये क्रिश्चियन कैलेंडर के अंदर पड़ता है और इसको डेट ऑफ ईस्टर से क्लैश होता है हमें। The first Sunday after the Paschal moon is Easter Sunday. ये भी एक इंपॉर्टेंट चीज़ है कि इसका पिंक मून नाम इसके कलर से बिल्कुल भी रिलेटेड नहीं है। दोस्तों, आप जो पिक्चर देख रहे हो अपनी स्क्रीन पर, ये पिंक वाइल्ड फ्लावर की पिक्चर है जिसके नाम पे जो मून है उसका नाम Pink Supermoon रखा गया है। आप लोग हमारे साथ Unacademy के प्लस मॉडल पे भी जुड़ सकते हैं। Do not forget to use the discount code when you are subscribing to Unacademy's plus platform. So आज के सेशन को यहीं एंड करते हैं। Do not forget to share, like and subscribe. Love and peace from my side. Thank you for having me here guys and have a great day ahead. Bye bye, take care.